नमस्कार तो चलिए मैं आपको लेकर चलती हूँ यूपी की और उतर प्रदीश के औरया जिले का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इसे देखकर इंसानियत भी शर्मिसार हो जाए चोरी के शक में एक नाबालिक दलित बच्चे को कुछ युखों ने बंधक बना कर पीटा दबंगों ने बहरहमी से पिटाई करते हुए नाबालिक बच्चे का तालिबानी सजादे डाली बता दे कि बच्चे को रस्ती से हाथ पैर बांध कर उससे जम कर पीटा गया इसके बाद डंडे और थपगलों से उसकी जमकर पिटाई भी कर दी गई वीडियो वाइरल होने के बाद पुलिस हरकत में आई पुलिस ने मामला दर्च कर वीडियो में दिखाई दे रहे तीन लोगों को हिरासत में ले लिया है दलित नाबालिक बच्चे को बंधक बनाकर पीटने का मामला फफुन्द थाना छेतरे के महला जोगियान का है जहां धर्म विशेश की बाहुल ये बस्ती है कई लोगों ने नाबालिक दलित बच्चे को चोडी के आरोप में बकल कर हाथ पैर रस्ती से बांद कर थपड़ और डंडे से मार पीट की वारल वीडियो में साफ साफ देखा जा सकता है कि जिस इस्थान पर बच्चे को पीटा जा रहा है उसे इस्थान पर कई लोग तमाश बीन बने देख रहे हैं लेकिन उसकी किसी ने भी मदद नहीं की वही महिलाएं भी है इस घटना को देख कर रोपने की जरूरत नहीं समझी कानपूर पुलिस की गिरफ्त में एक साइकल चोर आया है जी हाँ यह चोर वाज़ार में खड़ी साइकलों को चोराता था पुलिस ने चोर के खिलाफ कड़ा एक्शन लिया है पिछले दिनों कानपूर में एक कार चोरी के मामले में मुकदमा ना दर्च करने पर हाई कोर्ट ने एक्शन लिया था लाहबाद हाई कोड ने कानपूर के पुलिस कमिशनर आरके स्वाइनकार को ही तलब कर लिया बता दे कि बीते दो दिन पहले कानपूर कमिशनर स्वाइनकार ने कोड में पेश होकर अपनी सफाई देते हुए मामले में गलती सुधारी साथ ही दोशी थानेदार पर भी मुकद कमाद synthetic करने का देश करतिया है इसके बाधतकाल प्रफाऊ से कार चोरी की रिपोर्ट लीखी गई हाई कोर्ड के इस हंटर के बाद कांदन प्रपीक में पॉलिस कमिशनर रेट अब बाईक चोरी क्या म्म rushing की भी रिपोर्ड दर्च करने है कि देश में कानून ही सर्वो परी है वहीं बात करें हात रस की तो हात रस में 150 फीट गहरे बोरबेल में बकरी का बच्चा गिर गया जी हां आपको बता दें जिसको बचाने के लिए पिछले चार दिन से रैस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है बकरी का बच्चा 35 फिट क गहराई में जाकर अटक गया है इस रैस्क्यू ऑपरेशन में 4 जेसी भी मशीने लगाई गई है और एक पोक लेन मशीन भी काम कर रही है यहीं मशीने बोरबेल के पास एक और होल कर रही है बकरी के बच्चे को बचाया जा सके वहीं फिलहाल मैमने को रस्ती के सहारे चारा और पानी पहुँचाया जा रहा है रैस्क्यू ऑपरेशन को कुल 11 दिन हो चुके हैं बकरी का बच्चा 16 सबंबर को बोरबेल में गिरा था पूरा मामला हात रस में मुरसान का लेक्टरेस्ट के पास का है मैं बात कर लेते हैं राम मंदिर अयोध्या की उत्तर प्रदेश में राम की नगरी अयोध्या में श्री राम के निर्माना धीन भव्य मंदिर का काम तेजी से हो रहा है अगले साल 22 जनबरी को प्रान प्रतिस्था से पहले राम मंदिर निर्मान के सभी काम तेजी से पूरे किये जा रहे हैं ऐसी बीच राम मंदिर में विध्युत कनेक्शन का काम पूरा हो गया है इसकी जानकारी उतर प्रदेश के मुख्य मंत्री खुद योगी आदेतिनात ने अपने ओफिशियल सोशल मीडिया एकाउंट से दी है मुख्य मंत्री योगी आदेतिनात ने योध्या में निर्माणा धीन भव्य मंदिर में विध्युत कनेक्शन का पूरा काम होने पर यूपी PCL का धन्यवाद दिया इसके साथ ही उन्होंने राम भक्तो और प्रदेश वासियों को राम मंदिर के इस सबसे महत्पूर का काम पूरा होने पर भी बधाई दिया योध्या में अगले साल 22 जन्वरी को भव्य राम मंदिर की प्राण प्रतिस्ठा का काम पूरा होना है ऐसे में प्रशासन मंदिर से संबंधित सभी तैयारियों को तेजी से पूरा करने में जुट गई है दो दिन हुई बारिश के बाद उत्तर प्रदेश में सर्दी ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया है प्रदेश में कई हिस्सों में अब कोहरा अपना रंग दिखाएगा जिसका सरपश्यमी UV में दिखाई दे सकता है UV में अब बारिश का सिलसला थम गया है और अब मौसम शुष्क हो गया है मौसम विभाग के मताबिक अगले 5 दिन तक मौसम शुष्क ही रहने का अनुमान जिताया गया है लेकिन पूरे प्रदेश में एक और दो स्थानों पर हलके से मध्यम कोहरा च्राय रहने की भी संभावना है तो ये थी हमारी आज की कुछ खास खबरे और भी खास जानकारी के लिए लगतार देखते रहिए डीवी नियूस